कितना अनोखा बंधन है ये, तेरी मेरी जान जो एक
Hey guys, welcome to a new KineMaster status video. और आज की इस वीडियो में हम आपको KineMaster में एक और न्यू तरह के WhatsApp status को एडिट करना सिखाएंगे। सो, बगैर टाइम ज़ाया किए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आपने अपना KineMaster ऐप ओपन करने के बाद आपने क्रिएट न्यू में आना है और आपने nine into sixteen ratio select करके नेक्स्ट करना है। उसके बाद आपने अपने इमेजेस को सेलेक्ट करना है जिसका आपने स्टेटस वीडियो बनाना है। यहाँ पे मैं चार फोटो सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद आपने पहले वाले फोटो को सेलेक्ट करना है और सबसे पहले आपने इसको जूम इन करना है। उसके लिए आपने इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ से आपने is equal to पे क्लिक करना है और अपने दोनों फिंगर्स की मदद से इस फोटो को जूम इन करना है कुछ इस तरह से। उसके बाद आपने सेकंड फ़ोटो को सेलेक्ट करना है। यहाँ पे इस फ़ोटो को जूम इन करने की ज़रूरत नहीं है और इसी तरह आपने सारे फ़ोटोज़ को जूम इन करना है। यहाँ से मैं इस फ़ोटो को भी थोड़ा जूम इन करता हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने इन चारों फ़ोटोज़ को जूम इन कर लिया है। उसके बाद आपने फ़ोटोज़ के ड्यूरेशन को थोड़ा सा कम करना है। आपने अराउंड 3.5 टू 4 सेकेंड तक रखना है। यहाँ पे मैं सारे फ़ोटोज़ को 3.8 सेकंड तक रखता हूँ। नाउ उसके बाद अगेन आपने लेयर में आना है। यहाँ से आपने मीडिया में जाना है और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके आपने इस PNG image को डाउनलोड करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने इसके टाइमिंग को इंक्रीज़ करना है। उसके बाद आपने इसके साइज़ को थोड़ा बड़ा करना है और इस PNG photo को आपने यहाँ पे एडजस्ट करना है। उसके बाद हमने इस वीडियो में एक लाइट पार्टिकल इफेक्ट ऐड करना है। अगेन आपने लेयर में आना है, अगेन मीडिया में जाना है और इस वीडियो का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। उसके बाद आपने इस इफेक्ट को रोटेट करना है कुछ इस तरह से और आपने इसके साइज़ को फुल करना है। उसके बाद यहाँ से आपने आना है ब्लेंडिंग में। यहाँ से आपने स्क्रीन पे क्लिक करना है और उसके बाद हमने यहाँ पे अपना लिरिकल वीडियो ऐड करना है। अगेन आपने लेयर में आना है, यहाँ से मीडिया में, और यहाँ पे मैंने एक लिरिकल वीडियो ऑलरेडी बना के रखा है। यहाँ से मैं इसको ऐड करता हूँ। उसके बाद आपने इसको उठा के यहाँ पे लाना है और इसको थोड़ा सा रोटेट करना है।
उसके बाद अगेन आपने ब्लेंडिंग में आना है और यहाँ से आपने थर्ड ऑप्शन मल्टीप्लाई आपने इस पर क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है और फाइनली यहाँ पे हमने इन दोनों फ़ोटोज़ के दरमियान एक ट्रांजिशन इफेक्ट यूज़ करना है। यहाँ पे आपने इस पार्ट को सेलेक्ट करना है और यहाँ पे मैं ये वाला ट्रांजिशन इफेक्ट यूज़ करता हूँ, शेक इट। आपने इस ट्रांजिशन इफेक्ट को kinemaster में इस जगह से डाउनलोड करना है और यहाँ पे मैं पहले वाले हिस्से में फर्स्ट वाला ट्रांजिशन यूज़ करता हूँ और अगर आप चाहे तो आप इसके स्पीड को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ से मैं इसकी स्पीड को टू रखता हूँ। उसके बाद दूसरे हिस्से में मैं ये दूसरा वाला यूज़ करता हूँ और इसकी स्पीड को मैं मज़ीद थोड़ा सा कम करता हूँ। और यहाँ पे जो थर्ड वाला पार्ट है उसमें मैं अगेन फर्स्ट वाला यूज़ करता हूँ और इस जगह पे मैं एक और फ़ोटो ऐड करता हूँ। आपने यहाँ से डायरेक्ट मीडिया में जाना है और यहाँ पे मैं ये वाला फ़ोटो यूज़ करता हूँ और इस ट्रांजिशन हिस्से में मैं अगेन सेकंड वाला यूज़ करता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे जो एक्स्ट्रा पार्ट्स है मैं उन सबको डिलीट करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा बहुत ही कमाल का स्टेटस वीडियो बन चुका है और फाइनली एक बार मैं आपको ये वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ।
कितना अनोखा बंधन है ये, तेरी मेरी जान जो एक हुई।
उसके बाद यहाँ से आपने इसको एक्सपोर्ट करना है, यहाँ से आपने इसको सेव करना है।